Hello friends, welcome to Kotputli Law Education. जैसा कि हमने एक राजस्थान एपीओ का प्रीवियस ईयर का पेपर लॉ फर्स्ट था, वो भी सॉल्यूशन किया था हमने कंप्लीट पेपर को। तो अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, अदरवाइज़ आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा। राजस्थान एपीओ एग्ज़ाम की अलग से बना रखी है। डेली एट पी एम पे आपकी फ्री ऑनलाइन क्लासेस होंगी जिसमें आपको कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा। ठीक है, तो अब हम करेंगे आज हिंदी और इंग्लिश का पेपर सॉल्यूशन। ठीक है, तो ये लॉ सेकंड पेपर था, लॉ फर्स्ट पेपर, और एक होता है हिंदी और इंग्लिश का लैंग्वेज पेपर। पहले एग्ज़ाम पैटर्न अलग था, अब अलग है, पर हम जो सारे पेपर हैं वो सॉल्यूशन करेंगे अभी तक जितने भी एपीओ एग्ज़ाम हुए हैं उसके। ठीक है, तो ये 2015 का पेपर है, तो आप इस वीडियो के लास्ट तक बने रहें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। देखो, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द संधि की दृष्टि से गलत है। तो देखो, इसका जो आंसर होगा वो होगा आंसर एक, मतलब ऑप्शन नंबर वन होगा। सेकंड है, इनमें से किस वर्ग में शब्द का गलत विच्छेद है। तो आपको विच्छेद मतलब जैसे जो संधि विच्छेद होते हैं उनमें से कोई बताना है कि कौन सा गलत विच्छेद है। तो इसका जो ऑप्शन नंबर टू है वो है, इसमें मतलब गलत विच्छेद किया हुआ है, तो इसका आंसर का राइट जो आंसर है वो सेकंड है। फिर थर्ड क्वेश्चन है कि इनमें से किस वर्ग में शब्द की गलत संधि है, तो वो है थर्ड। ठीक है, आंसर भी इसका थर्ड है, देवो प्लस ऐश्वर्य, देवेश्वर्य। फोर है, इनमें से किस वर्ग में सभी शब्द अधिकरण तत्पुरुष समास के हैं। तो इसका जो आंसर है फोर का वो भी फोर ही है। ठीक है, खग आप बीती। फिर है फाइव, इनमें से किस वर्ग के सभी शब्द इतरेतर तद्भव समास के उदाहरण हैं। तो जो फाइव है उसका जो आंसर है वो वन है, इकतीस तन्मधन। सिक्स है, इनमें से किस वर्ग के सभी शब्दों में संधि और समास दोनों हैं, तो सिक्स का फोर आंसर राइट है। सेवन है, इनमें से किस शब्द में उपसर्ग नहीं है, तो जो सेवन है उसका सेकंड आंसर राइट है, अकेला। एट है, इनमें से किस शब्द में विदेशी प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, तो एट है उसका वन आंसर राइट है, जादूगर। नाइन है, निम्नलिखित में से किस वर्ग के सभी शब्दों में प्रत्ययों का प्रयोग हुआ है, तो नाइन आंसर का नाइन का जो आंसर है वो थर्ड है, माधुर्य भागने, मतलब थर्ड आंसर राइट। इनमें से किस वर्ग के सभी शब्द तत्सम है, तो टेन का फर्स्ट आंसर राइट है, गोदुम ग्रंथि। इलेवन है, इनमें से किस वर्ग के शब्द सभी शब्द तत्सम है, तो इलेवन है उसका सेकेंड आंसर राइट है, स्कंद स्पर्श। ट्वेल्व है, इनमें से किस वर्ग के सभी शब्द तद्भव हैं, तो ट्वेल्व का आंसर है फोर। ठीक है, ईंट और सांडा। ठीक है, थर्टीन है, आदमी शब्द किस भाषा का है, तो फारसी, संस्कृत, अरबी, तुर्की। तो इसका जो थर्टीन है उसका थर्ड आंसर राइट है, अरबी। फिर है, इनमें से कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा से नहीं बना, तो फोर्टीन है फोर, स्वास्थ्य। फिर नेक्स्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन, महीप स्वावलंबी छात्र है, उसे जितना काम करना होता है उतना वह स्वयं कर लेता है। इस वाक्य में कौन से कौन कौन से सर्वनाम है? तो जो इसका फिफ्टीन है वो फोर आंसर है, निजवा निजतावाचक, अन्यन पुरुषवाचक, संबंधवाचक। सिक्सटीन है, इनमें से कौन सा विशेषण संज्ञा से नहीं बना है? तो सिक्सटीन का आंसर है फर्स्ट, पढ़ाकू। सेवनटीन है, इनमें से किस वर्ग के सभी शब्द विशेषण नहीं है? तो वो है सेकंड, ठीक है, उदारता, सौंदर्य। एटीन है, इनमें से किस वाक्य में द्विकर्मक क्रिया है? तो एटीन है उसका थर्ड आंसर, प्राचार्य ने विद्यार्थियों को पुरस्कार दिए। नाइनटीन है, अभिजीत पिछले अठारह घंटे से सो रहा है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो नाइनटीन है उसका फर्स्ट, अकर्मक। ट्वेंटी है, भास्कर कल आया और आज अचानक चला गया, इस वाक्य में कौन सी क्रिया विशेषण है? तो ट्वेंटी का सेकंड आंसर, रीतिबोधक, कालबोधक। ट्वेंटी वन है, इन वाक्यों में से किस वाक्य में संबंध सूचक शब्द का प्रयोग नहीं हुआ? तो ट्वेंटी वन है उसका आंसर होगा आपका सेकंड, ठीक है, खुशी के मारे वह पागल हो गया। ट्वेंटी टू है, इनमें से किस वर्ग के सभी शब्द विस्मय बोधक नहीं है? तो उसका आंसर होगा थर्ड, चाल समझ। ट्वेंटी थ्री इनमें से किस वाक्य में निपात का प्रयोग नहीं हुआ? तो फर्स्ट है, तुमने चिट्ठी क्यों नहीं लिखी। ट्वेंटी फोर है, इनमें से किस वर्ग के सभी शब्द पर्यायवाची नहीं है? फिर है ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से किस वर्ग में गलत विलोम शब्द है? तो ट्वेंटी फाइव का थर्ड है दृष्टि अतिवृष्टि, वृष्टि अतिवृष्टि। ट्वेंटी सिक्स इनमें से किस वर्ग में शब्द का सही अर्थ है? तो ट्वेंटी सिक्स का आंसर फोर है, शम शांति। ट्वेंटी सेवन है, पहाड़ के ऊपर की समतल भूमि को इनमें से क्या कहा जाता है? तो ट्वेंटी सेवन है फर्स्ट, आदित्य का। इनमें से किस वर्ग में शब्द का गलत अर्थ है? तो ट्वेंटी एट का जो आंसर होगा वो फोर होगा, कुछ प्रस्थान। ट्वेंटी नाइन है कि इनमें से कौन सा शब्द सर्प का पर्यायवाची नहीं है? तो वो है फर्स्ट, मराल। थर्टी है इनमें से किस वर्ग में शब्द का सही अर्थ है? तो वह है थर्ड, पुष्काल, पुष्कल तीर्थ। थर्टी वन है इनमें से किस वर्ग के सभी शब्द सही हैं? तो वो है थर्ड, गत्यवर गत्यवरोध महात्म्य महात्म। थर्टी टू इनमें से किस वर्ग के सभी शब्द गलत है? तो थर्टी टू का फर्स्ट है परितोषिक अभ्यर्थी। थर्टी थ्री इनमें से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो थर्टी थ्री का आंसर है फोर। थर्टी फाइव है इनमें से कौन सा शब्द सदैव पुल्लिंग में प्रयुक्त होता है? तो वो थर्टी फाइव का जो आंसर होगा वो इसमें डिलीट कर दिया गया था। थर्टी सिक्स है इनमें से कौन सा शब्द वचन से प्रभावित ना होकर सदैव बहुवचन में ही प्रयुक्त होता है? तो इसका फोर है दर्शन।
फिर है थर्टी सेवन, इनमें से किस वाक्य में मध्यम पुरुष का प्रयोग हुआ है? तो वह फर्स्ट। थर्टी एट है, गाय दूध देती है, किस प्रकार का वाक्य है? तो थर्टी एट है सेकेंड आंसर इसका राइट है, वर्तमान काल सामान्य सत्य। थर्टी नाइन है, प्रधानमंत्री चार बजे भाषण देंगे, इस वाक्य में कौन सी वृत्ति है? तो वो है फोर, ठीक है। फोर्टी है, इनमें से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? तो वो है थर्ड, ठीक है, पक्षी उड़ रही है। फोर्टी वन है, निम्नलिखित में से कौन सा भाव्यवाचक का उदाहरण है? तो फोर्टी वन का आंसर सेकंड होगा, बच्ची से चला नहीं जाता। फोर्टी टू है, मेरा विचार है कि मैं एक उपन्यास लिखूं, इनमें से किस प्रकार का उपवाक्य है? तो थर्ड है संज्ञा उपवाक्य। फोर्टी थ्री है, पाकिस्तान अपनी पराजय से बहुत दुखी है, इसलिए कई वर्षों से वह भारत में आतंकवाद को बढ़ावा दे रहा है। इस वाक्य में कौन सा संबंध है? तो जो फोर्टी थ्री है उसका फर्स्ट आएगा, परिणाम बोधक। फोर्टी फोर है, इनमें से किस वाक्य में पदक्रम संबंधी अशुद्धि है? तो फोर्टी फोर का सेकंड है, शुद्ध गाय का दूध सेहत के लिए अच्छा है। फोर्टी फाइव है, इनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो वो है फर्स्ट, क्या आपने यह पुस्तक पढ़ ली? फोर्टी सिक्स है, इनमें से कौन सा कथन गलत है? तो वो है थर्ड, द्वंद्व समास के पदों के बीच में निर्देशक चिन्ह का प्रयोग होता है। फोर्टी सेवन है, डेढ़ चावल की खिचड़ी पकाना का आशय इनमें से कौन सा है? तो फोर्टी सेवन का फोर आएगा, अपना मत अलग ही रखना। फोर्टी एट है, क्रोध करने से बिगड़ा काम ठीक नहीं होता, इसके लिए कौन सी उक्ति ठीक है? तो फोर्टी एट का जो आंसर है वो सेकंड होगा। फोर्टी नाइन है, डिफिशियंस शब्द का हिंदी में अर्थ कौन सा है? तो वो फोर्टी नाइन है जो उसका आंसर फर्स्ट होगा, गबन करना। फिर फिफ्टी है, रिक्वेशेशंस का हिंदी अर्थ में मतलब हिंदी अर्थ कौन सा है? तो फिफ्टी है उसका आंसर होगा सेकंड, अधिग्रहण करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है fifty one, it is nearly a month since the holiday. तो जो फिफ्टी वन है इसका आंसर होगा थर्ड, ठीक है, बिगेन। फिफ्टी टू है, when she come to my house I was already for her. तो फिफ्टी टू है उसका सेकंड आंसर होगा वेटिंग। फिफ्टी थर्ड है, did you not him yesterday. तो फिफ्टी थ्री है उसका फोर आंसर होगा मीट। फिफ्टी फोर है, every one of the survive blank the same story to tell, ठीक है, तो इसका फिफ्टी फोर का जो आंसर होगा वो फर्स्ट हेड आएगा। फिफ्टी फाइव है, I am use to blank in question. तो फिफ्टी फाइव का थर्ड आंसर आएगा स्टैंडिंग। फिफ्टी सिक्स का आएगा hardly a day blank when we do not hear of one strike और द अदर. तो फिफ्टी सिक्स है उसका आंसर सेकंड होगा, ठीक है, पासिस। फिफ्टी सेवन है, he blank the school in two thousand four. तो फिफ्टी सेवन का थर्ड आंसर राइट है। फिफ्टी एट है, great emphasis is being blank on the education of the girl child. Fifty eight का जो आंसर है वो सेकंड है। फिफ्टी नाइन है, did anyone hear the bell. तो फिफ्टी नाइन का फोर आंसर है। सिक्सटी है, we will have to these picture on the wall. तो जो सिक्सटी है उसका आंसर सेकंड होगा। सिक्सटी वन है, had they left Delhi in time the would here by now. तो सिक्सटी वन का सेकंड Sixty two nobody want failure, इसका जो है डिलीट कर दिया था इस क्वेश्चन को। Sixty three I think blank is his latest book, तो सिक्सटी थ्री का थर्ड आंसर है। सिक्सटी फोर है there were hardly blank student in the half, तो जो सिक्सटी फोर है उसका आंसर फोर होगा एनी। सिक्सटी फाइव है blank has happen since they left this place, तो सिक्सटी फाइव का सेकेंड आंसर होगा। सिक्सटी सिक्स है blank money is better than non none, तो देखो इसका जो आंसर होगा सिक्सटी सिक्स का वो थर्ड होगा, ठीक है, ए लिटिल। सिक्सटी सेवन है she made blank a cup of strong tea, तो सिक्सटी सेवन है उसका सेकंड होगा, ठीक है, हर सेल्फ। सिक्सटी एट है blank prompt action is taken the situation will not be resolve, तो सिक्सटी एट का थर्ड होगा, ठीक है, यूनिस। सिक्सटी नाइन है she like blank she look at, तो सिक्सटी नाइन है उसका भी third answer. Seventy a flower is born to die unseen, तो सेवेंटी का वन। सेवेंटी वन है बोन ऑफ कंटेंशन इज, तो सेवेंटी वन है उसका आंसर थर्ड होगा। Seventy two to call a spade a spade means, तो जो सेवेंटी टू है उसका फोर आंसर। सेवेंटी थ्री है the meaning of to cut someone short is, तो जो सेवेंटी थ्री है उसका आंसर सेकंड होगा। सेवेंटी फोर है in black and white means, तो सेवेंटी फोर का जो है आंसर थर्ड होगा इन राइटिंग। सेवेंटी फाइव है द लेटेस्ट स्ट्रॉ मीन्स, तो जो सेवेंटी फाइव है उसका आंसर फर्स्ट होगा ए डिसीव एक्ट। सेवेंटी सिक्स है she close all door and window blank then call the police, तो सिक्स सेवेंटी सिक्स का आंसर थर्ड होगा एंड। फिर है सेवेंटी सेवन जो है he was not very tired blank not is not in a mood to go out, तो सेवेंटी सेवन का सेकेंड आंसर होगा बट। सेवेंटी एट है these are the book blank our teacher has recommended, तो सेवेंटी एट है उसका आंसर सेकंड होगा। सेवेंटी नाइन है don't move any blank you will fall down, ठीक है, तो ये जो सेवेंटी नाइन है इसका answer first. Eighty I don't know blank to turn to in my hour of need, तो एटी का फोर होगा वूम। एटी वन है this poem has not blank by Keats, तो एटी वन का थर्ड होगा, ठीक है, बीइंग रिटन। एटी टू है risk have to blank to the risk higher in life, eighty two का सेकंड। एटी थ्री का जो आंसर होगा they may have their parents, तो ये फर्स्ट होगा। एटी फोर का I think these car blank been assemble in India, तो जो एटी फोर है उसका फोर आंसर होगा। एटी फाइव है they blank to go this summer, तो एटी फाइव है उसका थर्ड होगा। एटी सिक्स है blank you give me a call before leaving, तो एटी सिक्स का third. Eighty seven the doctor say you blank take as much rest as possible, तो फर्स्ट होगा एटी सेवन का।
एटी एट का है blank they get what they want soon, तो जो एटी एट है उसका आंसर सेकंड। नाइन्टी है there many tree her until last year, तो जो नाइन्टी है उसका आंसर फर्स्ट होगा। नाइन्टी वन है the teacher ask us blank we had complete our assignment, तो नाइन्टी वन है उसका आंसर सेकंड होगा। नाइन्टी टू है mother blank don't go too far far away, तो नाइन्टी टू का फोर होगा। नाइन्टी थ्री है the head driver warn the passenger blank there might be a traffic jam ahead, ठीक है, तो नाइन्टी थ्री है उसका सेकंड होगा। नाइन्टी फोर है he said he said if I were blank I would not do it, तो नाइन्टी फोर का थर्ड। नाइन्टी फाइव है he said we get what blank deserve, तो नाइन्टी फाइव है उसका फोर आंसर। नाइन्टी सिक्स है डी फैक्टो मीन्स, तो डी फैक्टो है कि नाइन्टी सिक्स का थर्ड आंसर होगा, क्योंकि ये क्या है आपके लीगल मैक्सिम्स आ गए, तो नाइन्टी सिक्स का जो आंसर है वो थर्ड। नाइन्टी सेवन है द मीनिंग ऑफ सब जुडिस, ठीक है, तो ये भी लीगल मैक्सिम है, तो नाइन्टी सेवन का फर्स्ट होगा अंडर लीगल कंसिडरेशन। नाइन्टी एट है ए लेन, ठीक है, इसको हम हिंदी में धारणा अधिकार भी बोलते हैं, तो नाइन्टी एट का सेकंड होगा। नाइन्टी नाइन है ए सबपॉन्स सबपोना, ठीक है, तो ये जो नाइन्टी नाइन है इसका सेकंड, और जो हंड्रेड है ए रिट, तो इसको क्या है डिलीट कर दिया था इसके आंसर को, और नाइन्टी नाइन का जो आंसर दिया था वो सेकंड दिया था। तो इस तरीके से हंड्रेड क्वेश्चन है, फिफ्टी आपके हिंदी के और फिफ्टी ही आपके इंग्लिश के। तो इसके जो सारे आंसर थे वो बता दिए हैं। आगे भी आपको डेली जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं, ठीक है, फिर उसके बाद हम सारे एक्ट स्टार्ट कर देंगे। कुछ एक्ट्स हैं जो पार्ट फर्स्ट में करवा भी दिए हैं।